हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं StudyIJ यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड की तरफ से निकाली गई जॉब वैकेंसीज के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। BHEL की तरफ से काफी बड़ी अपडेट आई है जिसमें कि सुपरवाइजर ट्रेनिंग की पोस्ट के लिए वैकेंसीज का नोटिफिकेशन आ गया है और टोटल वैकेंसीज कितनी रहने वाली हैं, सिलेक्शन प्रोसेस कैसा रहेगा, फॉर्म को आप कैसे अप्लाई कर पाएंगे, ये सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें और पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती है इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो बिना आपका टाइम वेस्ट किए करते हैं आज की इस अपडेट को स्टार्ट। तो दोस्तों बात करें यहाँ पे इनके ऑफिशियल नोटिस की, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है। सुपरवाइजर ट्रेनिंग की रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकाला गया है। इनका एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। काफी बड़ी अपडेट है। यहाँ पे कंपनी प्रोफाइल आप देख सकते हैं, सारी प्रोफाइल आपको यहाँ पे मिल जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे बात करें तो जो पोजीशन रहेंगी यहाँ पे सुपरवाइजर ट्रेनिंग की, वो mechanical supervisor trainee civil and H R में वैकेंसी निकाली गई है। इसमें आप देख सकते हैं पावर सेक्टर में ये आपकी यूनिट में वैकेंसी रहेंगी। सिविल के लिए थर्टी पोस्ट रखी गई है, मैकेनिकल के लिए थर्टी पोस्ट रहेंगी, एच आर के लिए फाइव पोस्ट रहेंगी, कॉर्पोरेट ऑफिस में एच आर के लिए फाइव पोस्ट रहेंगी। उसके अलावा एच ई पी भोपाल में एक पोस्ट रहेगी, H P E P Hyderabad में एक पोस्ट रहेगी, H P B P tri city में आपकी यहाँ पे एक पोस्ट रहेगी। उसके अलावा H W P Haridwar में आपकी एक पोस्ट रहेगी, टी पी झांसी में आपकी एक पोस्ट रहेगी जो कि रिजर्व रहेगी आपकी एक सर्विसमैन के लिए। यहाँ पे सभी एच आर की पोस्ट रहेंगी एंड बाकी आपकी जॉब रहेंगी सुपरवाइजर ट्रेनिंग की, वो आपकी BHEL के पावर सेक्टर में रहेंगी, जो कि आप यहाँ पे सेवेंटी फाइव पोस्ट का डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हैं। कैटेगरी वाइज वैकेंसीज को आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। काफी अच्छी अपडेट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सुपरवाइजर ट्रेनिंग की वैकेंसीज यहाँ पे रखी गई हैं, जो कि आपकी यहाँ पे आप देख सकते हैं पीरियड ऑफ the आपके यहाँ पे टेन ईयर के लिए आपको यहाँ पे एटलीस्ट रखा जाएगा। काफी बढ़िया अपडेट है, आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। जो पोजीशन रहेगी सुपरवाइजर ट्रेनिंग की, इसके लिए फुल टाइम रेगुलर डिप्लोमा आपका मैकेनिकल में होना चाहिए, minimum sixty five percent marks आपके होने चाहिए, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ऑल एग्रीगेट सेमेस्टर में आपके मार्क्स यहाँ पे सिक्सटी फाइव परसेंट होने चाहिए। एंड यहाँ पे सुपरवाइजर ट्रेनिंग के लिए सिविल के लिए भी आपका सेम क्राइटेरिया रहेगा। एच आर के लिए आपका full time regular bachelor degree होना चाहिए बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, या तो आपने यहाँ पे बिजनेस मैनेजमेंट का कोर्स कर रखा है, बी एम एस कर रखी है, तब भी अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स आपके एटलीस्ट यहाँ पे भी होने चाहिए।
बाकी जो कैंडिडेट्स यहाँ पे बैचलर डिग्री डिप्लोमा यहाँ पे कर रहे हैं, फाइनल ईयर में हैं, तो वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। फाइनल ईयर यहाँ पे स्टूडेंट जो वो मार्कशीट अगर उनकी नहीं आई है तो वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो रहेगा पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए रिजर्वेशन, वो आप यहाँ पे सारा देख पाएंगे। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें तो एस सी एस टी के लिए यहाँ पे फाइव इयर्स की एंड थ्री इयर्स की ओ बी सी के लिए एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे दी जाएगी। नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पे BHEL सिलेक्शन प्रोसेस की, तो ये टू स्टेजेस में आपका रहेगा। BHEL का जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो टू स्टेजेस में आपका लिया जाएगा, जो कि आपका यहाँ पे देख सकते हैं। सुपरवाइजरी ट्रेनिंग के लिए स्टेज वन जो रहेगा वो सी बी टी एग्जाम का रहेगा, जो कि यहाँ पे आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें कि शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी रहेगा। वन थर्ड रेशियो का आपका यहाँ पे वैकेंसीज का जो आपका लिया जाएगा। इसमें जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट रहेंगे वो सारा आप यहाँ पे देख सकते हैं, उनको यहाँ पे फर्स्ट स्टेज में सिलेक्टेड किया जाएगा। जो सेकंड स्टेज रहेगी इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड स्क्रूटनी आपकी रहेगी। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। जो यहाँ पे ट्रेनिंग रहेगी एंड इमोलमेंट्स आपका रहेगा वो BHEL सुपरवाइजर ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे ड्यूरिंग ट्रेनिंग पीरियड में आपका थर्टी टू थाउजेंड रहेगा और इसके बाद में स्केल आपका जो रहेगा थर्टी टू थाउजेंड से लेके वन लाख तक रहेगा, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो आपका स्केल रहेगा वो यहाँ पे after completion of the training के बाद में पे स्केल आपका thirty three thousand five hundred से लेके यहाँ पे जो रहेगा वो आपका एक लाख ट्वेंटी थाउजेंड तक रहेगा, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं thirty three thousand five hundred rupees आपकी सैलरी रहेगी। इसमें आपका जो रहेगा वो आपका basic pay, dearness allowances, perks आपके रहेंगे, अदर अलाउंसेस भी आपके रहेंगे। उसके बाद में कंप्लीशन ऑफ the आपके ट्रेनिंग के बाद में जो आपका सी टी सी रहेगा वो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेवन पॉइंट फाइव लाख का रहेगा सुपरवाइजर ट्रेनिंग के लिए। मेडिकल स्टैंडर्ड के लिए आप देख सकते हैं मेडिकल पॉलिसी भी आपको यहाँ पे दी जाएगी जो एज पर नॉर्म्स आपके दी जाती है BHEL के अकॉर्डिंग। बाकी जनरल इंस्ट्रक्शंस आपको सारी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएंगी। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए भी आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस की बात करें unreserved O B C E W S candidates के लिए यहाँ पे सेवन नाइन्टी फाइव रुपीज़ रहेगी, जो कि एप्लीकेशन फीस आपकी five hundred rupees and two fifty rupees आपके जो रहेंगे वो जी एस टी चार्जेस रहेंगे, प्रोसेसिंग फीस एंड साथ में S C S T P W D candidates के लिए total two ninety five rupees fees जो है वो आपको देनी पड़ेगी। इसको ऑनलाइन मोड से आप देख सकते हैं। बैंक चार्जेस आपके अलग से लिए जाएंगे, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के थ्रू अपनी पेमेंट आप कर सकते हैं। तो ये था आपका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस एंड फॉर्म को अप्लाई करने का प्रोसेस। कब से कब तक इसका रिक्रूटमेंट चलेगा तो वो आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से आप अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर तक आप अप्लाई कर पाएंगे। जो टेंटेटिव डेट आपकी रहेगी मंथ ऑफ दिसंबर में आपकी रहेगी एग्जाम की। तो ये आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको सारी यहाँ पे मिल जाएंगी डेट्स, जो भी आप चेक कर सकते हैं, या आप इनका ऑफिशियल वेबसाइट से ऑफिशियल नोटिस भी यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे डिप्लोमा कर चुके हैं, डिग्री कर चुके हैं, तो वो यहाँ पे एलिजिबल होंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। काफ़ी अच्छी यहाँ पे वैकेंसीज आपको देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे जो भी कैंडिडेट हैं वो एलिजिबल हैं तो वो अप्लाई कर लें। और काफ़ी अच्छी सैलरी भी आपको फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे दी जा रही है, जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं।
अगर आपका कुछ यहाँ पे पेंडिंग बचा हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। सारी चीजें वैसे मैंने आपके साथ में डिस्कस कर दी हैं। यहाँ पे जो भी वैकेंसीज थी वो आपको सारी मैंने यहाँ पे लाइव बता दी हैं, तो बाकी कुछ पेंडिंग बचा हो आप कमेंट कर सकते हैं। और ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.